सभी संगत को जय माता की। आज बात करेंगे देव उठनी एकादशी ग्यारस की, जिनके पितरों का पूजन रहता है, जिन्होंने दीपावली पर अपने पितरों का पूजन नहीं किया तो वो कब कर सकते हैं। देखिए, दीपावली के ग्यारह दिन बाद ये जो ग्यारस आती है, एकादशी भी इसको बोला जाता है, देव उठनी एकादशी भी कहते हैं। इस दिन आप अपने पितरों का पूजन कर सकते हैं। किसी भी कारण के वश अगर किसी के पितरों का पूजन नहीं हुआ है, उनको भोग प्रसाद नहीं मिला है, वस्त्र आदि आपने दान नहीं दिया है, तो इस दिन आप लोग कर सकते हो। और जिनके घर में सूतक लगा था दीपावली के आसपास को, तो वो ग्यारस पे नहीं कर सकते, क्योंकि सवा महीने का चालीस दिन का पहर रहता है, सूतक मान्य ही रहता है। चालीस दिन के बाद, सवा महीने के बाद ही अपने पितरों का पूजन तर्पण आदि कर सकते हैं। किसी भी पंडित जी को आप वस्त्र आदि दान दे सकते हैं, छोटा मोटा कोई हवन उनके नाम का आप करवा सकते हो। तो क्या होती है देवउठनी एकादशी? ये माना जाता है कि भगवान विष्णु चतुर्मास पूरा करके जो योग निद्रा से जागते हैं। कुछ लोग इस दिन तुलसी विवाह भी करते हैं शालिग्राम के साथ, वो अपनी अपनी मान्यताओं पर आधारित है। गांव में क्या लो क्या किया जाता है कि गोबर से लीपा जाता है, गेरू से, खिड़िया से गाय भैंस के खुर आदि बनाए जाते हैं। इसमें सिंघाड़े वगैरह, मूली वगैरह रख के पूजन किया जाता है। और किन्हीं के घरों में तो खीर भी बनती है, कोई सावक की खीर बनाता है, कोई चावल की खीर बनाता है, अपनी अपनी परंपरा होती है। लाल रंग से गेरू से डोरे भी छोड़े जाते हैं। तो इस प्रकार से देवउठनी एकादशी का बहुत ही महत्व है। भगवान विष्णु की इसमें खास सेवा पूजा करी जाती है, उनके नाम का एकादशी का व्रत भी किया जाता है। और केले के वृक्ष का इसमें पूजन होता है। पीली वस्तुओं का आप सेवन कर सकते हो, पीले वस्त्र धारण करने चाहिए। इस प्रकार से क्या होता है कि जो ग्यारस का एकादशी का त्यौहार है मनाया जाता है दीपावली के ग्यारहवें दिन। और देखिए, वैसे तो जिनके पितृ हैं ये पितृपक्ष में ही धरती पर उतरते हैं और माना जाता है कि ग्यारस तक ये पृथ्वी लोक में रहते हैं और अपने भोग प्रसाद के लिए, अपने तर्पण के लिए इंतजार करते हैं कि हमारे वंशज हमारा तर्पण करें, हमारा किसी भी प्रकार से मान सम्मान, उनका भोग प्रसाद जो रहता है वो उनको दे। किन्हीं के घरों में उत पितरों की दिक्कत होती है, कोई अकाल मृत्यु को प्राप्त हो चुका है, तो कोई भी किसी भी प्रकार से हवन इत्यादि इस दिन करवा सकते हैं। पर जिनके सवा महीना नहीं हुआ, सूतक लगे हुए, वो लोग नहीं कर सकते, क्योंकि पितरों के पूजन में सूतक की बहुत मान्यता होती है।
जैसे कुल की देवियाँ होती हैं, कई तो होती हैं जिसमें माता मदानन होती है, सूतक पातक नहीं मानती, जहारवीर जी होते हैं, इन ये सूतक पातक नहीं मानते। परंतु पितरों के पूजन में सूतक पातक क्या होता है, जिनके घर में बच्चा वगैरह पैदा हो जाता है, जब तक बच्चा सवा महीने का नहीं होता तब तक पितृ पूजन नहीं कर सकते। जैसे दीपावली के आसपास किसी को बच्चा हो जाता है या किसी के घर में किसी की मृत्यु हो जाती है, इसको सूतक पातक बोल दिया जाता है आम सी देसी सी भाषा में। तो आशा करती हूँ आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी। जो लोग एकादशी का व्रत धारण करना चाहते हैं ज़रूर करिए, क्योंकि वर्ष में एक ही बार ये एकादशी आती है। भगवान विष्णु योग निद्रा से जागते हैं, जो भगवान विष्णु के पुजारी हैं, जो माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, जो अपने घर में अखंड लक्ष्मी चाहते हैं, वो एकादशी का व्रत इस दिन जरूर करें। ये अपने अपने मान्यता साधारण तौर पर ही कर लीजिएगा, क्योंकि गूगल पे तो आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। इतनी सामग्री जुटा नहीं सकता एक आम इंसान, परंतु आपसे जितना भी हो सकता है थोड़ा बहुत ऋतु फल, केला, सेब वगैरह चढ़ा करके मीठा कुछ भी चढ़ा सकते हो आप, व्रत धारण करिए। और एकादशी के व्रत का फल आपको ज़रूर प्राप्त हो, आपके पितरों की कृपा मिले। जिनके सूतक पातक खत्म हो चुके हैं वो ग्यारस पर अपने पितरों का पूजन अवश्य करें, उनके कपड़े वगैरह अवश्य दें। किसी पंडित को दान कर सकते हैं या फिर जैसे घर के ये भांजा होता है, जमाई होता है, फूफा होते हैं, इसी प्रकार से यानी कि ध्याना बोल दिया जाता हमारे यहाँ, उनको भी दे सकते हो आप। वो जैसे आपकी कुल की परंपरा है उसी आधार पर दीजिए। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर किया करें। सभी को जय माता की।